VR आपने देखा होगा, यूट्यूब में भी VR का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। VR क्या है, वो ना एक पूरा एक अलग ही हम वर्चुअल जो है वो एनवायरनमेंट बना रहे हैं, एक नकली जो है वो एक अलग ही एनवायरनमेंट बना रहा है। उसमें क्या था, हमारा एनवायरनमेंट जो था वो रियल था, उसमें हमने थ्री डी या फिर टू डी ऑब्जेक्ट्स ऐड करे थे, मतलब वर्चुअल ऑब्जेक्ट्स जो है वो ऐड करे थे। इसमें क्या है, हम रियल वर्ल्ड में चीज़ें ऐड नहीं कर रहे, हम पूरा ही वर्ल्ड जो है वो एक अलग बना रहा है। आपने 360 डिग्री वाली वीडियोस वगैरह देखी होगी। मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे AR के मैंने प्रैक्टिकल दिखाए थे, अब मैं आपको VR के प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, फिर इसको देखते हैं क्या चीज़ है ये। ये जो देख रहे हो ना, ये है VR headset. इसको ना आप इस तरह से अपनी आंखों पर लगा सकते हो और इसकी मैं वीडियो भी डाल चुका हूँ। देखो, जब मैं कोई भी नई टेक्नोलॉजी आती है फिर जो भी टेक से रिलेटेड होती है, मैं गैजेट्स जो है वो खरीद लेता हूँ। मुझे बचपन से शौक है, तो मैं जब 14-15 साल का था तब मैंने खरीदा था। इसकी वीडियो भी डाल रखी है, उसमें बच्चों वाली आवाज़ है, बच्चों वाली हरकत है, तो उसको इग्नोर करना। उसकी मैं वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर जाकर वो देख सकते हो। 2017 में डाली थी I think, तो जाकर वो देख लेना। तो मजाक मत उड़ाना यार, मतलब ऐसा थोड़ी होता है। तो आप इसको देखें तो इस तरह से ये हमारे लेंसेज लगे हुए हैं इसमें, जिससे हम अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन को देख सकते हैं। यहाँ पर हम अपने स्मार्टफोन को लगाएंगे। देखो, इसको मैं काफ़ी टाइम पहले यूज़ करा था, मैं तभी यूज़ करा था 2017 में, उसके बाद मैंने इसको यूज़ ही नहीं करा। यहाँ पर हमारा स्मार्टफोन फंस जाएगा कुछ इस तरह से। अबे भाई फंस जाना यार, रुको। देखो कुछ इस तरह से हमने अपने स्मार्टफोन को इसमें फंसा दिया और ये यहाँ पर मैंने इसके अंदर डाल दिया। अब हमारे स्मार्टफोन पे जो भी वीडियोस वगैरह चलेगी उसका कंटेंट को हम यहाँ पर देख सकते हैं, आप चेक कर सकते हो। अब जब हमारी दो आंखें हैं, दो आंखें जब एक साथ देखते हैं, आपको दो अलग-अलग थोड़ी ना दिखते, दो आंखों से दो ऐसे गोल गहरे थोड़ी दिखते हैं। अगर आप इसको देखें तो वो आपको एक ही चीज़ लगेगी, जैसा आप अपनी आंखों से देखते हो, दो आपको सर्कल से नहीं दिखते। जैसे इसके अंदर दो सर्किल है, ये आगे जाकर जब आपको कंटेंट दिखेगा अपनी स्क्रीन पर वो एक ही दिखेगा, ऐसे दो सर्किल से नहीं दिखेंगे। तो यहाँ पर हमारे स्मार्टफोन की स्क्रीन बंद होगी, मैं फिर से ऑन करके दिखाता हूँ। अब ये रहा हमारा कुछ इस तरह से। अब आपको ना काफ़ी सारे ए आर के सॉरी VR के जो है वो कंटेंट देखने को मिलता है, Virtual Reality के 360 डिग्री वीडियोस होती है। आप जो आप मूवीज़ वगैरह थिएटर में देखने जाते हो, सिनेमा हॉल में देखने चाहते हो, वैसे ही एक्सपीरियंस आपको हेडसेट लगाकर देखने को मिल सकता है। आपको यूट्यूब पर भी काफ़ी सारी वीडियोस जो है वो VR में देखने को मिल जाएगी और जो नॉर्मल वीडियोस है उनको भी आप VR में कन्वर्ट करके देख सकते हो। मैं आपको एग्जाम्पल्स के साथ दिखाता हूँ। अब देखो यार, मैंने एक VR वीडियो यहाँ पर चलाई थी, अभी मेरा इंटरनेट कनेक्शन में कुछ इशू है जो कि मैं जिस फोन से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसी से रिजॉल्व हो सकता है। और अभी ये वीडियो जो है मैं अनकट रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मतलब इसको अनएडिट रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसमें मैं एडिट नहीं करूँगा, सिर्फ पॉज करके प्ले करके इस तरह से कर रहा हूँ, क्योंकि एडिट करके रेंडर करने में थोड़ा टाइम लगता है और इस बाकी चैनल भी है वहाँ पर वीडियोस डालनी पड़ती है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर उस इंटरनेट के कनेक्शन को इशू इशू को जो है फिक्स फिक्स यार मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं फिक्स नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको VR का एग्जांपल दिखाता हूँ। ये वीडियो है, ये लोड हो रही है इसलिए प्ले नहीं हो रही है। अभी आप चेक कर सकते हो, मैं ऊपर नीचे दाएं बाएं देख सकता हूँ, सिर्फ फिंगर से नहीं, मैं फ़ोन को इधर उधर करूँगा तो भी मैं इसके ऊपर नीचे देख सकता हूँ। ऊपर देखना है तो मैं फ़ोन को ऊपर कर दूंगा, राइट देखना है, लेफ्ट देखना है, लेफ्ट राइट करके भी देख सकता हूँ। और इसको अगर मुझे VR में देखना है तो इसको स्प्लिट मोड में कर दूंगा, VR मोड में कर दूंगा। अब ये देखो दो यहाँ पर स्प्लिट हमारे बन चुके हैं और इसको अगर मैं VR बॉक्स में लगाऊंगा तो यहाँ पर मैं इसको बिल्कुल रियलिटी में फील कर पाऊंगा। अब मुझे ऊपर देखना है, अब मान लो मैंने इसको अपनी आंखों पर लगा लिया, अब मुझे ऊपर देखना है मैं ऊपर देख सकता हूँ, नीचे देखना है मैं नीचे देख सकता हूँ। तो बिल्कुल रियलिटी में मुझे फील होगा। अब ये मैंने रोलर कोस्टर वाली यहाँ पर एक वीडियो चलाई थी। अगर मैं यहाँ पर एक चीज़ और करता हूँ कि यहाँ पर एनवायरनमेंट कुछ इस तरह से क्रिएट करता हूँ, जैसे कि ये आगे हमारा बढ़ेगा रोलर कोस्टर, तो यहाँ पर हवा भी मेरे फेस पर लगेगी, अलग से मैं फ़ैन वगैरह लगा दूँ तो बिल्कुल रियलिटी में फील आएगी। इस तरह के यहाँ पर मॉल्स वगैरह में काफ़ी सारी जगह होती है जहाँ पर इस तरह के आपको VR headset बनाए जाते हैं और आपको रियलिटी में फील कराया जाता है और वहाँ पर उसी तरह की साउंड चलेगी, उसी तरह की हवा आपके ऊपर फेंकी जाएगी और आप बिल्कुल रियल वर्ल्ड से बिल्कुल अलग हो जाते हो, आइसोलेटेड हो जाते हो और रियल वर्ल्ड का आपको कुछ नहीं पता होता आप कहाँ पर हो कहाँ पर नहीं हो। आप उसी वर्ल्ड को एक्सपीरियंस करते हो जो आपको VR बॉक्स में दिखाई जा रही है, VR headset में दिखाई जा रही है। अब मैं इस लोकेशन पर हूं तो अगर मैं इस VR headset से इसको देखूंगा तो मुझे बिल्कुल फील होगा कि मैं इस जगह पर हूं। इसी तरह की यहाँ पर इसकी एनवायरनमेंट की साउंड मुझे सुनाई जाएगी और हवा वगैरह उसी तरह से मुझे फील होगी, टेम्परेचर वैसा फील होगा। तो बिल्कुल वैसा ही इमर्सिव एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है अगर आप VR हेडसेट्स का यूज़ करके, VR technology का अगर आप यूज़ करते हो। आप सोचो यार कितना मज़ा आएगा, आप कहीं भी जा सकते हो, अपना VR headset लगाओ, जहाँ भी फील करना है, जहाँ आप नहीं जा सकते वो भी यहाँ पर फील कर सकते हो। तो काफ़ी कमाल की चीज़ है ये। अब इसी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके ना हम गेम्स वगैरह भी खेल सकते हैं। मान लो अगर आप पबजी खेल रहे हो और आपको ने VR headset उसको इस तरह से डिज़ाइन करा जाए, मतलब ऐसा है नहीं, अगर उसको इस तरह से डिज़ाइन करा जाए कि VR headset पर आपने स्क्रीन लगा दी और आपको पबजी जो है वो बिल्कुल ऐसा फील होगा कि आप वहाँ पर हो। आपको गन्स जो है वो आपके हाथ में सेंसर्स लगाए जाएंगे, अगर आप अपने हाथ से इस तरह से गन को फायर करेंगे तो वो गेम में फायर होगी। मतलब आपको ऐसा फील होगा आप सच में उस वर्ल्ड में हो और गन फायर कर रहे हो, किसी को मार रहे हो, वो सच में आपका उसमें हाथ हिलता हुआ दिखेगा और वो सच में ऐसा लगेगा आप रियलिटी में हाथ हिला रहे होंगे मारने के लिए। आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा या फिर जैसे ब्लैक मिरर मैंने बताई है, अगेन 18 प्लस है, अगर आप 18 प्लस हो तो जाकर देख लेना। तो वहाँ पर भी इस तरह की गेमिंग वगैरह दिखाई गई है उसका यूज़ करके, तो काफ़ी कमाल की टेक्नोलॉजी हो सकती है, आप गेमिंग वगैरह में भी कर सकते हो। गेम्स खेलेंगे तो आपको पूरा जी टी ए समझ लो भाई, जी टी ए अगर आप VR हेडसेट्स का यूज़ करके अगर उसको इस तरह से रीडिज़ाइन करा जाए तो आप जीटीए में रियलिटी में उस वर्ल्ड में जो उसमें सिटी दिखाई जाती है वहां पर घूम सकते हो, किसी को मार सकते हो, जो करना है वो कर सकते हो, बिल्कुल रियल आपको फील होगा। तो इस तरह से गेमिंग वगैरह में भी यूज कर सकते हैं, स्टडी में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको आ, सोलर सिस्टम का ही मैं एआर में एग्जांपल दिया था, अगर मैं आपको VR में पूरा स्पेस दिखाऊं तो आप पूरा स्पेस देख सकते हो बिना स्पेस में जाए, तो आप धरती पर बैठे बैठे पूरा स्पेस घूम सकते हो VR हेडसेट्स का यूज करके। VR वीडियोस वगैरह देख सकते हो, जो कि मैंने आपको एग्जांपल दिखाया था। रोलर कोस्टर की अगर आपको राइड करनी है, कभी नहीं करी, तो आप वैसा फील कर सकते हो, आपको सच में ऐसा लगे कि हाँ भाई आप ऐसे जा रहे हो, तो पूरी आपको फील आएगी इस तरह की। तो यही डेफिनेशन लिखी है कि Virtual Reality जो है आपका VR जो है वो एक कंप्यूटर जनरे कंप्यूटर जनरेटेड सिमुलेशन होता है, जो कि एक अलग ही वर्चुअल एनवायरनमेंट होता है जो कि आप फील कर पाते हो कुछ गैजेट्स या फिर डिवाइसेस का यूज़ करके। जैसे कि मैंने VR बॉक्स आपको दिखाया था, और गोगल्स वगैरह आते हैं उनका आप यूज़ कर सकते हो। ग्लव्स वगैरह आते हैं, जैसे मैंने बताया ना ग्लव्स पहनेंगे तो उसमें सेंसर्स होते हैं, अगर आप किसी को पंच मार रहे हो तो वो आपका VR में जो है स्क्रीन पर जो है वो इसी तरह आपका पंच दिखेगा। अगर आप गेम वगैरह खेलो, फायर कर रहे हो तो फायर करते हुए दिखेगा। क्रिकेट खेल सकते हो भाई आप, स्टेडियम दिखेगा आपको उसमें अगर आप VR हेडसेट्स को पहनोगे और अपने ग्लव्स वगैरह जो पहन रखे हो उसमें सेंसर होता है, आप बैट को घुमाओगे तो उसमें VR बॉक्स में आपका बैट हिलेगा। ऐसा आप रियलिटी में आपको फील होगा कि आप सच में किसी स्टेडियम में हो और क्रिकेट खेल रहे हो। तो ये डेफिनेशन इसमें दे रखी है। यहाँ पर वो साउंड और यहाँ पर आ, उसी तरह की एनवायरनमेंट और सेंसेशन वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं ताकि आपको वैसी फील आए। जैसे कि मैंने आपको बताया टेम्परेचर और यहाँ पर एयर वगैरह का और ह्यूमिडिटी वगैरह वैसे सेट कर दे। आपको पहाड़ी एरिया अगर दिखाए अगर हेडसेट में, और वहाँ पर रियलिटी में हम टेम्परेचर थोड़ा कम कर दे और थोड़ी ह्यूमिडिटी बढ़ा दे और थोड़ी हवा से चला दे तो, और आपको स्क्रीन पर पहाड़ दिख रहा है, बर्फ वगैरह पड़ती हुई दिख रही है, तो आपको रियल में फील होगा कि आप पहाड़ी एरिया में हो, आप हिल्स एरिया में हो, हिल स्टेशन पर हो। तो यहाँ पर एप्लीकेशंस दे रखे हैं और यहाँ पर कुछ Used Cases और आप बोल सकते हैं Used Cases या फिर एप्लीकेशन एआर की। देखो एक पेपर में एआर VR पूरा हो जाएगा, दूसरा पेपर जो है वो पूरा 5G में आपका कंप्लीट हो जाएगा, तीसरा जो है वो आपका बीसीआई में कंप्लीट हो जाएगा। काफी कंप्रेस करके नोट्स बनाए हैं और काफी डेटा इनमें आपको देखने को मिल जाएगा। VR in military, military training में आप इसका यूज कर सकते हो। जो भी उनको ट्रेनिंग देनी है तो आप जो है उनको वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करके दे सकते हो। मिलिट्री यूएस और यूके में जो है मिलिट्री ट्रेनिंग इसी तरह दी जा रही है, इस तरह से VR का यूज़ करके। तो जो भी जिन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है उनको इस तरह से VR हेडसेट बनाया जाता है और उसमें पूरा एनवायरनमेंट होता है जहाँ पर उनको अभी नहीं जा सकते, वो उनको पहले दिखाया जाता है कि आपको यहाँ जाना होगा, इस तरह से यहाँ पर चीज़ें होगी, इस तरह से इस तरह की लोकेशन होगी, यहाँ पर आपको रुकना होगा, इस तरह से कैंपिंग करनी होगी, सब कुछ यहाँ पर उनको फील कराया जाता है। VR in sports, स्पोर्ट्स ट्रेनिंग में भी यहाँ पर इसका यूज़ करा जा सकता करा जा सकता है। कोचेस जो है वो अपने प्लेयर्स को बता सकते हैं, देखो यहाँ पर आपको इस बाउंड्री पर खड़ा होना होगा, इस तरह से बॉल आएगी तो इस तरह से उसको कैच करना होगा, उसको रोकना होगा और इस तरह से यहाँ पर खड़ा होना होगा आपको, यहाँ पर उनकी पोजीशन बताई जा सकती है। तो स्पोर्ट्स में भी VR का यूज़ करा जा सकता है, मेंटल हेल्थ में भी यूज़ करा जा सकता है। अगर मान लो आपको ऊंचाई से डर है, ऊंचाई से डर है या फिर आपको जैसे कि मैंने कोई आपको ये आ, चलो ऊंचाई से डर वाला एग्जाम्पल ही लेते हैं। अगर आपको तीस मंजिल वाली बिल्डिंग पर खड़ी कर दी जिसमें तीस या चालीस फ्लोर है उस बिल्डिंग में, ऊपर से आपको झांक के अगर आप देखेंगे रियलिटी में तो आपको डर लगेगा। आपका उस डर को दूर करने के लिए आप VR का यूज़ कर सकते हैं। VR में आपको ऐसा दिखाया जाएगा कि आप जो है वो काफ़ी ऊपर हो, तीस चालीस मंजिल ऊपर हो और आपको वहाँ पर झांक कर दिखाया जाएगा, तो आपको डर लगेगा, लेकिन वो आपको इस तरह से प्रैक्टिस कराएंगे कि आपको धीरे धीरे उसका आपका डर जो है वो ख़त्म होता चला जाएगा, ख़त्म होता चला जाएगा और आपको जो है कोई खतरा भी नहीं रहेगा, क्योंकि आप सच में तीसरी तीस या फिर चौथी मंजिल पर नहीं हो, चौथी बोल रहा हूँ, थर्टीथ या फिर फोर्टीथ आप यहाँ पर फ्लोर पर नहीं हो, क्योंकि वो आपका वर्चुअल है। तो जब आपका डर जो है वो ख़त्म हो जाएगा, फिर आप रियलिटी में चाहे तीस फ्लोर वाली बिल्डिंग पर खड़ा कर दो, चालीस फ्लोर वाली पर, या फिर कहीं से भी खड़ा कर दो, आपको ऊंचाई से डर नहीं लगेगा। इस तरह से मेंटल हेल्थ में भी यूज़ किया जा सकता है, मेडिकल ट्रेनिंग में भी यूज़ किया जा सकता है। मेडिकल में आ, जो स्टूडेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग दी जा सकती है कि इस तरह के बॉडी पार्ट्स होते हैं, पूरा वर्चुअल एनवायरनमेंट बना दिया जाएगा, वो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, पास जाकर देख सकते हो, किसी बॉडी को दूर जाकर देख सकते हो, जैसे एआर के एग्जांपल में मैंने बताया था, और आप उसमें लर्न कर सकते हो, ऑपरेशंस वगैरह वहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा कि इस तरह से बॉडी के अंदर चीज़ें होती हैं, सब कुछ इस तरह से मेडिकल ट्रेनिंग। एजुकेशन में यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया था स्पेस वाला एग्जाम्पल शुरू में। फैशन में यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर टूर्स वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया। गेमिंग में यूज़ कर सकते हैं, एंटरटेनमेंट में कर सकते हैं, जैसे वीडियोस वगैरह मैंने दिखाया था, गेमिंग का एग्जांपल मैंने दिया था। तो ये सभी आप पढ़ के देख सकते हो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। रियल टाइम प्रोडक्ट डेमोज आप दिखा सकते हो, किसी भी प्रोडक्ट का डेमो जो है VR हेडसेट्स बनाओगे तो आपको उनका प्रोडक्ट जो है वो आप उसी में लाइव देख सकते हो कि किस तरह का उनका प्रोडक्ट दिखेगा। जैसे आ, आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूँ, रुको। हाँ, तो मैंने एक एग्जांपल सोचा, अगर आप कोई रूम बुक कर रहे हो, अगर आपको वो रूम देखना है किस तरह से दिखे, आपने घर पे अपने बैठे हुए ओयो में एक रूम बुक कर लिया और वहाँ पर आपको देखना है किस तरह की चीज़ें, आपने घर पे बैठ के होटल तो बुक कर रहे हो, रूम बुक कर रहे हो, लेकिन वो रियलिटी में कैसा दिखेगा, अंदर से कैसे क्या क्या चीज़ें है, कितनी दूर रखी है, कितना स्पेस है। तो मान लो आपने ओयो पर रूम बुक करा और वहाँ पर आप देख रहे हो कि किस तरह से चीज़ें हैं, तो आप VR हेडसेट्स पहनोगे या फिर VR डिवाइस का ही देख सकते हो, अपने फ़ोन पर देख सकते हो, VR के थ्रू आप देख सकते हो। अगर आपने हेडसेट पहना तो आप पूरा ऐसा लगे कि आप उस रूम के अंदर हो। ऊपर देखना है तो ऊपर की चीज़ें दिख जाएगी। अब अगर आप अपना फेस जो है वो राइट की साइड यहाँ पर देखेंगे तो राइट की चीज़ें दिखेगी, आगे जाओगे तो आगे की चीज़ें दिखेगी, पीछे जाओगे पीछे की चीज़ें दिखेगी। इस तरह से आप चीज़ें देख सकते हो। डिसएडवांटेजेस वही है जैसे ए आर वी आर के थे, फ्लेक्सिबिलिटी कम है इसमें, फंक्शनैलिटी इशू है, एडिक्टेड हो जाता है, वर्चुअल वर्ल्ड का एडिक्शन हो जाता है और एक्सपेंसिव है, और ह्यूमंस के साथ जो है वो कनेक्शन कम हो जाता है। जैसे कि स्मार्टफोन से हो ही रहा है, लोगों का ह्यूमन से कनेक्शन जो कम होता चला जा रहा है, कुछ इस तरह की चीज़ें हैं। यहाँ पर मैंने ए आर वी आर का एक कंपैरिजन भी बनाया है, डिफरेंसेस बनाए हैं। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो यहाँ पर आपके डिफरेंस देखकर ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, इसको आप देख लेना। जैसे कि यह है ए आर जो है वो रियल वर्ल्ड में चीज़ें ऐड कर रहा है और वी आर जो है वो कम्प्लीटली एक अलग ही वर्चुअल वर्ल्ड है हमारा। और यहाँ पर ए आर में जो है पच्चीस परसेंट वर्चुअल चीज़ें होती है, सेवेंटी फाइव परसेंट जो होती है वो रियल होती है, जैसे कि हमने रियल वर्ल्ड में वर्चुअल एलिमेंट्स जो है वो ऐड करे थे। लेकिन वी आर में जो है सेवेंटी फाइव परसेंट चीज़ें जो है वो रियल होती है, सॉरी वर्चुअल होती है और पच्चीस परसेंट रियल होती है, जो भी हमारा मूवमेंट मोशन वगैरह है उस चीज़ को मिलाकर। अभी मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, एम आर बताऊंगा, मिक्स्ड रियलिटी, वो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन सिर्फ आपको बेसिक या फिर इंट्रो वगैरह दूंगा आपकी नॉलेज के लिए, या फिर शॉर्ट क्वेश्चन में आ जाता है तो भी आप उसको बता सकते हो। यहाँ पर इसमें ए आर के लिए हेडसेट ज़रूरी ज़रूरी नहीं होते, बिना हेडसेट के भी काम आपका चल जाता है। और वी आर में जो है मोस्टली जो आपको वी आर हेडसेट्स की जो ज़रूरत पड़ती है, वी आर बॉक्सेस वगैरह की ज़रूरत पड़ती है। और ए आर में जो वो यूज़र जो है वो रियल वर्ल्ड से कनेक्टेड रहता है, उसको पता रहता है क्या चीज़ें यहाँ पर रियल वर्ल्ड में है, उसके पास क्या क्या चीज़ें रखी है। लेकिन वी आर में ऐसा नहीं होता है, वी आर में आप पूरे कम्प्लीटली अलग हो जाते हो रियल वर्ल्ड से, और आपको रियल वर्ल्ड में पता नहीं चलता कि कोई आपके पास खड़ा, आपको पता भी नहीं चलेगा क्योंकि आप एक वर्चुअल वर्ल्ड में इस टाइम घूम रहे हो।